नया ibn7 हौसला है।
नमस्कार, शाम के पांच बज चुके हैं। बहुत स्वागत है आपका mudda में। आम आदमी पार्टी यानी कि हर दिन एक नया विवाद। जब विधानसभा की करीब करीब सारी सीटें अपनी हों तो फिर कई बार हद पार कर जाता है और शायद यही बात अब आम आदमी पार्टी के संदर्भ में भी खरी उतरने लगी है। ताजा मामला है तिलकनगर से विधायक जरनैल सिंह का, जिन पर एमसीडी के अधिकारी और कर्मचारियों के साथ मारपीट और सरकारी काम में बाधा पहुंचाने का आरोप लगा है। उन पर केस दर्ज हो चुका है। क्या है पूरा मामला और क्यों गंभीर सवालों के घेरे में है आम आदमी पार्टी के विधायक? सबसे पहले रिपोर्ट देखिए।
नाम जरनैल सिंह, विधानसभा क्षेत्र तिलक नगर, अनुभव लगातार दूसरी बार विधायक, आरोप सरकारी काम में रुकावट। जी हां, हर रोज विवादों की गठरी की नई गांठ खोलने वाली आम आदमी पार्टी में विधायक जरनैल सिंह भी अपने हिस्से का विवाद लेकर हाजिर हैं। इस बार बिना कुछ सोचे समझे भीड़ का साथ देना जरनैल सिंह को महंगा पड़ सकता है। जरनैल सिंह पर जो आरोप लगे हैं वो काफी गंभीर हैं। दरअसल तिलक नगर में एक मकान में अवैध निर्माण पर कार्रवाई के लिए एमसीडी की टीम पहुंची थी। मकान मालिक ने जरनैल सिंह को मौके पर बुला लिया। आरोप है कि जरनैल ने एमसीडी कर्मियों के साथ बदसलूकी की, उन पर सरकारी काम में बाधा पहुंचाने का केस दर्ज हुआ है। इस मामले में मकान मालिक के खिलाफ भी केस दर्ज किया गया है। कहा जा रहा है कि तिलक नगर के कृष्णा पार्क कॉलोनी में अवैध निर्माण से जुड़े इस विवाद पर तिलक नगर थाने में पूरे दिन हाई वोल्टेज ड्रामा चलता रहा। आम आदमी पार्टी के विधायक जरनैल सिंह की दलील है कि जिस जूनियर इंजीनियर ने तोड़फोड़ की कार्रवाई की वो इस इलाके का था ही नहीं।
एक बिल्डिंग जिसके तीन लेंटर पड़ चुके हैं और चौथे लेंटर में कुछ लोगों ने आके छेद किया। जब पूछा गया वो कौन लोग हैं तो उसने बताया कि वो एमसीडी का जेई है, जो कि इस एरिया में पोस्टेड भी नहीं है, यहाँ पर उसकी पोस्टिंग नहीं है। दूसरा, उसके पास कोई ऑर्डर नहीं मिले।
जरनैल यही नहीं रुकते, वो तो ये आरोप भी लगाते हैं कि ये पूरा मामला पैसों के लेन देन का है और कटघरे में उनकी बजाय एमसीडी को होना चाहिए।
मकान मालिक का कहना है कि तीन बार एमसीडी आके वहाँ से पैसे लेके जा चुकी है। चौथे लेंटर पे भी उसने कुछ पता नहीं क्या बात हुई है, उनकी बात बनी नहीं है, वो ज़्यादा मांग रहे होंगे, इन्होंने कम बोला होगा कुछ। एक उसके मालिक ने भी इस तरीके का बयान दिया है। नहीं बनी तो परसों शाम को पहले उसको धमकी दी गई है कि इतने पैसे दोगे नहीं तो आपकी बिल्डिंग कल तोड़ दी जाएगी, और कल वो सब मौके पे पहुंच गए।
कृष्णा पार्क कॉलोनी में इस निर्माणाधीन इमारत को बनवाने वाले सज्जन सिंह भी जरनैल के ही दावों को आगे बढ़ा रहे हैं। उनका कहना है कि मकान बनाने के लिए एमसीडी ने उनसे 8 लाख रुपए की मांग की थी।
ਕੱਲ ਆਏ ਸੀ ਉਹ ਤੇ ਉਹ ਬਾਅਦ ਤੋੜਨ ਲੱਗੇ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿਉਂ ਤੋੜ ਰਹੇ ਹੋ? ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਆਪਣੇ ਉਹ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ 8 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਮੰਗਦਾ ਸੀ।
ਫਿਰ ਪੰਜ ਦੇ ਆਇਆ, ਫਿਰ ਚਾਰ ਤੇ ਆ ਗਿਆ। ਕਹਿੰਦਾ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਤੇ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ। ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਤੋੜਨਾ ਚਾਲੂ ਕਰਦਾ। ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਬਾਹਰੋਂ ਫੋਨ ਕਰਤਾ ਇਹਨਾਂ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੇ ਇਹ ਫਟਾਫਟ ਆ ਗਏ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਣ ਕੇ ਰਖਵਾਇਆ ਫਿਰ ਮਕਾਨ।
अभी जितेंद्र सिंह के मामले को लेकर बीजेपी और कांग्रेस सड़कों पर हैं और अब दिल्ली में विपक्ष को केजरीवाल सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलने का एक और मौका मिल गया है।
भारतीय जनता पार्टी दिल्ली की सड़कों पर आने के लिए मजबूर है। इस गर्मी के समय में हमने ये वायदा किया था कि हम केजरीवाल सरकार को सक्रिय सहयोग देना चाहते हैं, लेकिन जब पानी सर से ऊपर जा रहा है तो निश्चित रूप से हम चुप बैठेंगे नहीं और सड़कों पर आकर के इस संघर्ष और इस विरोध को हम जारी रखेंगे।
एक और बात जो हैरान करती है वो है मुख्यमंत्री केजरीवाल की चुप्पी। न तो जितेंद्र सिंह के मामले में उनकी तरफ से कोई बयान आया और ना ही Jarnail Singh के केस में। ये अलग बात है कि पार्टी ने अब उनसे सफाई मांगी है, लेकिन पार्टी खुद कोई सफाई देती नजर नहीं आती। मामला चाहे जो रहा हो, लेकिन कानून किसी को भी सरकारी अधिकारी के साथ मारपीट की इजाजत नहीं देता। आलोक वर्मा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट, ibn7।
और Jarnail Singh की इस हरकत के बाद बहुत सारे सवाल खड़े हो रहे हैं। मसलन क्या Jarnail Singh ने अपने अधिकारों का बेजा इस्तेमाल किया? एक बहुत बड़ा सवाल है और इस सवाल का जवाब हम खुद Jarnail Singh से जानने की कोशिश करेंगे। कुछ ही क्षणों में हमारे साथ मौजूद होंगे हमारे शो mudda में। एक और बड़ा सवाल है कि क्या Jarnail Singh को सीधे दखल देने के बजाय पुलिस को बुलाना नहीं चाहिए था? एक और बड़ा सवाल यह है कि क्या आम आदमी पार्टी जानबूझकर एमसीडी के साथ टकराव चाहती है? और बड़ा सवाल यह भी है कि इस पूरे मामले में Arvind Kejriwal अभी तक चुप क्यों हैं? हालांकि मुख्यमंत्री ने जरूर, अ, जवाब मांगा है Jarnail Singh से, लेकिन अभी तक आम आदमी पार्टी की तरफ से इसको लेकर, अ, Arvind Kejriwal कुछ बोले नहीं है। चलिए चर्चा के लिए तमाम खास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। परिचय आपका करा देती हूँ। स्टूडियो में मौजूद हैं कांग्रेस के नेता राजीव त्यागी, दिल्ली के तिलक नगर से आम आदमी पार्टी के विधायक Jarnail Singh जुड़ेंगे कुछ ही क्षणों में हमारे साथ। अ, दिल्ली के मेयर, अ, सुभाष आर्य भी हमारे साथ जुड़ेंगे, दक्षिणी दिल्ली के मेयर हैं और जिस घर पर कार्रवाई, अ, की गई थी उसके मालिक सज्जन सिंह भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अ, शुरुआत करेंगे सज्जन जी, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगी कि ऐसी नौबत कैसे आ गई कि, आ, आ, उन्होंने, आप कह रहे हैं कि उन्होंने पैसे मांगे और फिर उसके बाद विधायक साहब वहां पर आते और सीधा हाथापाई की नौबत आ जाती है।
हेलो
जी,
कोई बात नहीं हुई थी, और सीधे आए और सीधे ही ऊपर चढ़ गए।
कौन सीधा आया?
चढ़ने के बाद मैंने जो ये, ये अपना ना गया मुझ मुझको अपना मियाँ सी कोई जे जेई जेई मुस्तफा उनने अपना एमसीडी वाले सीधा ही आया।
यानी एमसीडी वाले। जी जी जी
फिर उसको मैंने उसको नीचे बुलाया, मैं कहा बात बोलो, अभी तोड़ो ना, कोई बात बोलो पहले।
हम्म
कहता जी मेरे को आठ लाख रुपया चाहिए।
हम्म
मैं कहा किस बात का? कहता जी आपके आपने चार लेंटर डाली है। मैं कहा मेरे पास तो कोई आन के लेके नहीं गया पहले पैसे, ना किसी ने मांगे मेरे से पैसे।
हम्म हम्म हम्म
मैं अपना मकान बना रहा हूँ, अपनी मेरी लड़की है, मेरी लड़की आके घर बैठी हुई है, उसके लिए मकान बना रहा हूँ।
हम्म हम्म हम्म
उसको मैंने फिर बोला, फिर वो कोटड़ा कहता कहता जी पाँच दे दो।
हम्म।
मैं कहा पांच इतने को कहाँ से दे दूं? फिर चार पे आकर कहता है जी मैंने मैंने मकान तोड़ना ही तोड़ना है।
हाँ हाँ।
ये ये फिर मैंने अब किसी ने बार बार बच्चे बंदे इकट्ठे हो गए, किसी ने फोन मंत्री उनको कर दिया अपने जरनैल सिंह को, वो जी आ गए।
हाँ हाँ।
फिर एक वो ਸਾਡੇ अपने कॉलोनी के प्रधान साहब है वो आ गए। फिर वो करते करते बंदे इकट्ठे हो गए, कोई कोई गल नहीं, कोई गल नहीं, कोई बात
अच्छा, ये बताएं, क्या आपने कोई पैसा उनको दिया या नहीं दिया?
नहीं दिया जी, हमने पैसा नहीं दिया कोई।
क्या पहले भी आपने कभी पैसे नहीं दिए?
नहीं दिए, नहीं दिए जी, कोई पैसा नहीं दिया हमने।
और ये उसी दिन सीधा जब जिस वक्त आपका चौथा लेंटर डल रहा था, सीधा जेई उसी दिन आए या उससे पहले भी एमसीडी का कोई अधिकारी या कोई व्यक्ति वहां पहुंचा था?
कोई बात नहीं, कोई नहीं आया जी मेरे पास, कोई नहीं आया।
तो अचानक से वो आए तो फिर फोन मंत्री जी को किसने कर दिया?
ये तो उनका कह नहीं सकता जी मैं कैसे वो आ गया। मैं जो आया था आपको बोला पुलिस वाले, चार पुलिस वाले थी और बाकी अपने ना कि या तोड़ने वाले थी साथ।
हम्म। नहीं, लेकिन क्या आपने इसकी शिकायत तुरंत, क्योंकि पुलिस वाले साथ ही थे, आपने क्या पुलिस वालों से तुरंत बातचीत की कि ये देखिए ये मेरे से पैसे मांग रहे हैं?
हाँ, पुलिस वालों को बोला मैंने, तो पुलिस वाले सामने ही खड़े थी।
तब क्या कहा पुलिस ने? पुलिस ने क्या कहा?
वो हाँ जी, हेलो,
पुलिस ने क्या कहा? क्या उस वक्त पुलिस वाले सामने खड़े थे जब आपने?
कुछ ने कुछ नहीं कहा, हम का पुलिस वाले कहते हैं हम थोड़ी उनको रोक सकते हैं।
हाँ हाँ। और उसके बाद क्या आपने कंप्लेंट दर्ज करवाई स्थानीय थाने में?
हाँ, रात को कंप्लेंट कराई है ना, आधी कंप्लेंट दर्ज की नहीं, रात को दस बजे तक खड़े रहे हम।
लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि चौथी मंजिल लीगल है या इलीगल है?
हाँ जी,
आपको पता है चौथी मंजिल पर लेंटर डल रहा था, क्या लीगल है या इलीगल है? इस बात की आपने तफ्तीश करवाई? क्या सर्टिफिकेट लिया आपने?
हाँ, चौथी, हाँ चौथी मंजिल का, हाँ चौ चौथी मंजिल का लेंटर डाला मेरे को पता जी।
नहीं, क्या आपने सर्टिफिकेट लिया था एमसीडी से कि क्या आप वहां पर लेंटर डाल सकते हैं या नहीं? चौथी मंजिल लीगल है या इलीगल है, कानूनी तौर पर सही है या नहीं?
कानूनी के जब पाँच पाँच महीने में बिल्डिंग बनी, चार तक नहीं बन सकती जी, पाँच पाँच महीने में बिल्डिंग बनी हुई है।
नहीं, वो तो इलीगल बनी हुई है, आप कैसे बना सकते हैं? चौथी मंजिल पर लेंटर कैसे डाल सकते हैं?
डाल सकते चार चार जब पार्क मंजूर है, थल्ले पार्क चार लेंटर पर मंजूर है।
ठीक है, सुभाष आरा जी हमारे साथ मौजूद हैं। सुभाष जी, इस पर आपका क्लैरिफिकेशन एक चाहूंगी और बिल्कुल क्लियर कीजिएगा पिक्चर। लेकिन उससे पहले जरनैल सिंह से हमने वक्त मांगा था, उन्होंने हमें वक्त दिया कि 5 बजे वो हमारे साथ हमारे इस शो mudda में शामिल होंगे, चर्चा करेंगे। हम इंतजार कर रहे हैं, अभी तक जरनैल सिंह नहीं पहुंचे हैं, वो अभी तक चर्चा के लिए यहां पर नहीं पहुंचे हैं। और एक अपील हम भी कहेंगे कि जरनैल सिंह जी आइए, क्योंकि यहां पर क्लैरिफिकेशन की जरूरत है। बार-बार हम कहते हैं कि चर्चा में शामिल हो, अगर आप सही हैं तो कम से कम आप आइए और इस चर्चा में शामिल होइए। फिलहाल हम इंतजार करेंगे, हो सकता है कि कुछ क्षणों में जरनैल सिंह हमारे साथ मौजूद हो। सुभाष जी, मैं आपसे जानना चाहती हूँ, एमसीडी पर बार-बार ये आरोप लगते हैं कि एमसीडी के तमाम अधिकारी, जेई, जितने भी लोग वहां पर हैं वो भ्रष्ट हैं। यहां पर अगर आप लीगली कर रहे हैं या इलीगली कर रहे हैं, कैसे कोई जेई जाकर सीधा पैसे की डिमांड कर सकता है और उसके बाद नेगोशिएशन करेगा?
देखिए, इसमें अभी जो बयान मकान मालिक ने दिया कि ना इससे पहले कोई आया ना इसके बाद कोई आया, लेकिन कल पहली बार आकर उन्होंने इनसे पैसा मांगा, जो अभी बता रहे हैं।
हम्म।
सत्य झूठ का फैसला तो पुलिस की इंक्वायरी करेगी, ना आप ना वहां थी ना मैं वहां था, लेकिन इतना तथ्य है कि किसी भी बड़े से बड़े व्यक्ति को भी कानून अपने हाथ में लेकर लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति को बिगाड़ने का अधिकार नहीं है।
हम्म।
मैं अगर निगम के जेई ने या स्टाफ ने पैसा मांगा और वो गलत कर रहा है तो अभी हमारे दिल्ली प्रदेश के मुख्यमंत्री ने लगभग सैकड़ों करोड़ रुपए लगाकर एक ऐड दी हुई है हर चौक पर, हर सड़क पर, कि अगर कोई आपसे पैसा मांगता है तो उसे मना मत कीजिए, उसकी सीडी बनाए, वीडियो बनाए और मेरे पास भेज दे, मैं उस पर एक्शन लूंगा। लेकिन क्या ये उचित नहीं होता कि उनकी वीडियो बनाकर ये केस लॉन्च कराते, अपने मुख्यमंत्री को देते और उनके द्वारा इनसे जवाब लेकर इमीडिएट अफसर पर अगेंस्ट कार्रवाई की जाती?
मैं सुभाष जी, सुभाष जी, इसका, इसका, इसका जवाब बिल्कुल Jarnail Singh जी को देना चाहिए।
ये बताएं।
अम, मैं बार-बार अपील करूंगी Jarnail Singh जी अगर हमारा शो देख रहे हैं, क्योंकि आपने प्रॉमिस किया था, आपने वायदा किया था कि आप हमारे शो में आएंगे और मेरी इस गेस्ट लिस्ट में आपका नाम भी है और मैं वा-, इंतजार कर रही हूं कि आप आइए, क्योंकि इसका जवाब वही दे सकते हैं। अ, राजीव जी, मैं आपसे जानना चाहूंगी, दो चीजें क्लियर कीजिए। सबसे पहली बात तो ये कि क्या चौथी मंजिल अप्रूव्ड है या नहीं, और दूसरा ये, ये कोई पहला मौका नहीं है कि MCD पर भ्रष्ट होने के आरोप लग रहे हों। यहाँ पर एक आम नागरिक ये कह रहा है, क्योंकि वो कह रहे हैं कि उनको शायद इतनी नॉलेज नहीं होगी कि चौथी मंजिल अप्रूव है या नहीं, सर्टिफिकेट की जरूरत होगी, शायद वहां से नहीं लिया। वो कह रहे हैं कि पांच पांच मंजिला बने तो हमारा क्यों नहीं बन सकता।
देखिए, इसमें मैं इस मंजिल के जो झगड़ा उस पर ना पढ़ करके एक चीज़ बहुत पहले क्लियर करना चाहूँगा। आम आदमी पार्टी की दिक्कत यह है कि आम आदमी पार्टी समानांतर सरकार चलाना चाहते हैं, सब विधायक उनके, और ये चिंता का विषय है। प्रजातंत्र में हमारी एक संवैधानिक व्यवस्था है और नियम कानून है, कानून के हिसाब से प्रजातंत्र चलता है। आम आदमी पार्टी की दिक्कत यह है कि वो अपने पे जो कानून लागू होते हैं उनको तो कहते हैं कि कोई कानून ही नहीं है, दूसरे पे जब कानून कानून की बात आती है तो कहते हैं सब ये कानून का पालन नहीं कर रहे।
हम्म।
तो अब स्थिति उनकी है कि when you point finger towards anybody, three fingers are always towards you. तो तीन फिंगर, आज तीन उंगलियां उनकी तरफ है।
हम्म।
और निश्चित रूप से मैं कहना चाहूंगा कि आम आदमी पार्टी जिस तरह से फंक्शन कर रही है तो उसको कह सकते हैं सैयब है कोतवाल तो अब डर काहे का। तब Chief Minister Arvind Kejriwal हैं जिनकी सभा में एक किसान आत्महत्या कर लेता है। Chief Minister ऐसे व्यक्ति हैं जो बिजली के खंभे पर चढ़ सकते हैं लेकिन पेड़ पे नहीं चढ़ सकते। तो ये चिंता का विषय है।
इसी मुद्दे पर रहते हैं, इसी मुद्दे पर रहते हैं।
ये चिंता का विषय इसलिए देखिए, ये अराजकता है कायदे में।
नहीं, हम इसी मुद्दे पर रहते हैं।
हाँ, इसी मुद्दे पे मैं रहूंगा, ये अराजकता है कायदे में। रही बात इसके कि लीगल है या लीगल है, कायदे में देखिए एमसीडीज के बायलॉज हैं, दिल्ली सरकार के बाईलॉज हैं, उन बाईलॉज के हिसाब से पूरा कंस्ट्रक्शन आप कर सकते हैं। आप नक्शा पास कराने से लेकर कंप्लीशन तक सब काम करते हैं। बहुत सी जगह ऐसा भी है कि जहां बाईलॉज का पालन नहीं हुआ, नक्शे के हिसाब से मकान नहीं बने हुए, नक्शे के हिसाब से बिल्डिंग नहीं बनी हुई है, तो उसमें कंपाउंडिंग का प्रावधान है। अगर कंपाउंडिंग पे सरकार गंभीर हो कायदे में तो निश्चित रूप से इस तरह के टकराव ही नहीं होंगे एमसीडी के और दिल्ली सरकार के।
हम्म।
तो सरकार, क्योंकि सरकार के पास एक्सपीरियंस नहीं है, जब सरकार के पास एक्सपीरियंस नहीं है तो दिक्कत इसी की वजह से एमसीडी और
हम्म नहीं, लेकिन यहाँ पर तो एमसीडी को ही पास करना ना।
नहीं नहीं एमसीडी ने पास करना है, लेकिन सरकार को कहीं ना कहीं एमसीडी से कोऑर्डिनेट तो करना पड़ेगा।
हम्म।
जो ईगो की लड़ाई है एमसीडी में भारतीय जनता पार्टी है, ये ये नहीं देखिए कांग्रेस के टाइम पे मैं आपको उदाहरण देता हूं कि कांग्रेस की जब पहली बार सरकार आई 1998 पे, तो केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी और प्रदेश में हमारी सरकार थी।
तो इसका मतलब कि ये ये ईगो लड़ाई तो कांग्रेस के समय में भी ऐसा ही होता था, बीजेपी वर्सेस कांग्रेस ऐसा होता था। हम्म।
उसके बाद भी हमने कोऑर्डिनेशन का माहौल बनाया और हमने केंद्र सरकार के साथ कोऑर्डिनेट करके दिल्ली को खूबसूरत बनाने का काम किया। और कांग्रेस पार्टी ने निश्चित रूप से 15 साल में दिल्ली को खूबसूरत बनाया, बेहतर बनाया। क्या भारतीय जनता पार्टी के लोग बाग, क्या क्या आम आदमी पार्टी के लोग बाग अपने तुच्छ स्वार्थ को छोड़ करके, ईगो को छोड़ करके दिल्ली को बेहतर बनाने के लिए एक संकल्प रहे तो वो बेहतर व्यवस्था होगी।
वो बात राजीव जी, वो बात ठीक है, लेकिन आपको याद होगा ललिता पार्क जैसा और घोघा डेरी जैसे तमाम मामले आप ही के कार्यकाल में आए थे और उस वक्त आप ही लोग आरोप लगाया करते थे कि एमसीडी भ्रष्ट है, और आज वही चीजें आम आदमी पार्टी कर रही है, वो आरोप लगा रही है कि एमसीडी भ्रष्ट है।
देखिए मैं
हालांकि मैं मैं एक बार फिर से Jarnail Singh जी को एक अपील कर दूं, हमारा क्रू वहीं पर इंतजार कर रहा है।
मैं देख मैं इसका जवाब देता हूं, इसका इसका, इसका छोटा जवाब देता हूं पहले, इसका छोटा जवाब, इसका छोटा सा जवाब देता हूं आपको पहले।
जरनैल सिंह जी आइए, कुर्सी इंतजार कर रही है और हमारा टीवी क्रू वहीं पर है, हमारी ओबी वैन वहीं पर, हमारे कैमरामैन इंतजार कर रहे हैं और हम यहाँ स्टूडियो में आपके जवाब का इंतजार कर रहे हैं। जी राजीव जी।
देखिए प्रजातंत्र में एक दिन में कोई भी, किसी भी तंत्र में आप एक दिन में सारी समस्याएं नहीं सुलझा सकते।
हम्म।
विरोध करना, टकराव रखना निश्चित रूप से एक अच्छा सकारात्मक कदम है प्रजातंत्र को बेहतर तरीके से चलाने के लिए, लेकिन उसमें आप ईगो ले आए, अपना अहम संतुष्टि के लिए आप टकराव करें तो वो चिंता का विषय है।
हम्म हम्म। ठीक है।
कांग्रेस पार्टी ने जितने मुद्दों को उठाया उन मुद्दों को उठा करके उनको सुलझाने का काम भी किया, लेकिन आम आदमी पार्टी की दिक्कत यह कि मुद्दे उठाते हैं उसको भूल जाते हैं, फिर नया मुद्दा पकड़ लेते हैं, जिससे उनकी टेलीविजन पर टीआरपी बेहतर बनी रहे।
हाँ। हम्म। राजीव जी इसी मुद्दे पर रहते हैं। मैं हमारे साथ इस वक्त राकेश कपूर जी भी मौजूद हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं। बहुत स्वागत है राकेश जी आपका भी। जानना ही चाहूंगी कि इसी इसी मुद्दे की बात करें कि तिलक नगर में जिस तरीके से सज्जन सिंह जी का घर और चौथी मंजिल पर लेंटर डल रहा था और उसके बाद एमसीडी का इंजीनियर वहां पर आता और पैसे मांगता और उसके बाद Jarnail Singh जो वहां के MLA हैं वो आकर सीधा उनके साथ हाथापाई करते हैं, धमकाते हैं। क्या किस तरीके से चल रही है सरकार? क्योंकि राजीव जी कह रहे हैं सैया भाई कोतवाल तो डर का आएगा।
देखो, बड़ा स्पष्ट बात है, यहाँ पर न सवाल बीजेपी का है न कांग्रेस का। सवाल ये है कि जो आम आदमी पार्टी है वो किस प्रकार से इस दिल्ली प्रदेश का शासन चलाना चाहती है।
हम्म।
असली सवाल ये है कि जरनैल सिंह एक चुने हुए विधायक हैं, वो पत्रकार भी रहे हैं, वो सब बात सारी बातें जानते हैं।
हम्म हम्म।
उनको ये पता होना चाहिए कि कानून हाथ में लेने के क्या दुष्परिणाम हो सकते हैं। प्रश्न है, अभी त्यागी जी ने एक बात कही थी कि अराजकता, ये अराजकता की तरफ फैलने वाला कदम है।
हम्म।
माने क्या ज़रूरी है कि एक विधायक जाए और वो सीधा जूनियर इंजीनियर का गला पकड़ ले या उसके साथ हाथापाई करे?
हम्म। हम्म हम्म। हाँ हाँ।
आपका मुख्यमंत्री हर चौराहे पर कहता है। एक तो मुझे इस इस प्रकार के विज्ञापनों पर बहुत ही ज़्यादा आपत्ति है जिस जिस प्रकार के विज्ञापन Arvind Kejriwal ने लगाए हुए हैं कि अगर कोई आपसे रिश्वत माँगता है तो मना मत कीजिए। क्यों मना मत कीजिए? अरे रिश्वत मांगना अपराध है।
हम्म हम्म।
आप ये कैसी सरकार है? ये सीधी अराजकता की को दावत देने वाली बातें हैं। इस पर एक गंभीर आपत्ति होनी चाहिए, लेकिन सरकार स्वयं ऐसे विज्ञापन लगवाती है और कहती है कि कोई रिश्वत माँगता है तो आप मना मत कीजिए। क्यों मना मत कीजिए?
ठीक है।
रिश्वत मांगना अपराध है।
क्या करना चाहिए था उनको वहाँ पर Jarnail Singh जी?
निश्चित रूप से उनको जो उनके मुख्यमंत्री ने बताया था वही काम करना चाहिए था।
हम्म।
Jarnail Singh को बजाय उसके साथ हाथापाई करने के Jarnail Singh को वो काम करना चाहिए था कि वो इसकी सूचना संबंधित अधिकारियों को देते और ये पता करते कि जो
हम्म। आपने आपने राकेश जी सज्जन सिंह जी की बात भी सुनी।
जो चार मंजिलें बन रही हैं वो वैध है या नहीं है।
आपने सज्जन सिंह जी की बात भी सुनी। उन्होंने कहा कि जिस वक्त जो इंजीनियर था जी वो वहाँ पर पैसे मांग रहा था, साथ में पुलिस वाले खड़े थे और उन्होंने तुरंत से उस पुल, उन, वहाँ पुलिस वालों को कहा कि हमसे पैसे मांग रहे हैं और उनका रिएक्शन क्या था कि ये हम इसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकते।
सवाल ये है कि पुलिस का काम क्या है, पुलिस का काम भी क्या है। आप एक तरफ ये विज्ञापन देते हैं, एक मिनट त्यागी जी पूरी बात
नहीं, उसमें देख
आ रहे हम्म।
कर लें। आप एक तरफ ये विज्ञापन देते हैं कि पुलिस जो है वो कोई अवैध या आपका मकान निर्माण नहीं रोक सकती, मकान निर्माण करना है पुलिस का ये काम नहीं है।
यस
पुलिस जो है संबंधित म्युनिसिपैलिटी को या संबंधित अधिकारियों को केवल सूचना दे सकती है, नंबर एक। और नंबर दो, जो सबसे बड़ी बात है कि जो मकान मालिक कह रहे हैं कि हमारे सामने पुलिस भी खड़ी हुई थी, हमने पुलिस को बताया, तो पुलिस का काम भी ये बनता था प्राथमिक तौर पर कि वो जूनियर इंजीनियर से पूछताछ करती कि क्या आप ऐसी रिश्वत मांगने की बात कर रहे हैं क्या।
हम्म।
अब ये तो जैसा कि सुभाष आर्य ने कहा कि ना आप वहाँ थे, ना मैं वहाँ था, ना और कोई था वहाँ।
हम्म हम्म।
वहाँ तो वो मकान मालिक जो बात कह रहे हैं वही एक एक तरफा बात है अभी तो।
हम्म
लेकिन विधायक के तौर पर Jarnail Singh का ये कर्तव्य बनता था कि वो पूरे मामले की बाकायदा कानूनन तफ्तीश करने की कोशिश करते, उसको कानूनी जामा पहनाते।
हाँ। जी जी।
लेकिन आम आदमी पार्टी की तो आदत है कि जो कानून है कानून को तोड़ो, व्यवस्था है व्यवस्था में अव्यवस्था पैदा करो और उस पर राजनीतिक रोटियाँ सेको, ये इनकी राजनीति है।
हम्म। जी राजीव जी जी।
देखिए देखिए, संवैधानिक व्यवस्था में जो संवैधानिक हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं, उनसे टकराव नहीं किया जाता, उनसे कोऑर्डिनेशन करके बेहतर शासन दिया जाता है, जिससे कि लोगों को बेहतर सुविधाएँ मिले।
मैं मैं लौटती हूँ। जी राजीव जी।
आम आदमी पार्टी की दिक्कत यह कि आम आदमी पार्टी जो है एक्यूजिंग एब्यूजिंग मैडनेस की पार्टी है और जिस तरह से कार्य कर रही है वो संवैधानिक संस्थाओं से टकराने का काम करती है।
हाँ। हम्म हम्म।
तो ये टकराव की जो राजनीति है, टकराव की जो राजनीति है वो अराजकता का जन्म देती है और अराजकता निश्चित रूप से लोकतंत्र के लिए और देश के लिए घातक है।
सुभाष जी आ रही हूँ। हम्म। हाँ।
मेरा कहना इसमें सिर्फ यही है कि आम आदमी पार्टी के लोग बाग, मैंने कहा ना सैया भाई कोतवाल तो अब डर का आएगा, तो निश्चित रूप से आम आदमी पार्टी के लोग बाग बेलगाम हैं।
हम्म हम्म।
और जो मुख्यमंत्री कर रहे हैं कि साहब वीडियो रील बनाइए, ये करिए, आपकी इतनी सरकार का इतना अखलाक होना चाहिए, सरकार का इतना दबाव होना चाहिए कि आपको वीडियो बनाने की जरूरत ही नहीं पड़नी चाहिए।
हाँ।
जरूरत ही नहीं पड़े, काहे की जरूरत?
ठीक है, इसके इन तीन तमाम सवालों का जवाब जरनैल सिंह खुद दे सकते हैं। प्रॉमिस किया था उन्होंने, वायदा किया था हमसे कि वो आएंगे हमारे शो में, डिबेट करेंगे और यकीन मानिए हम इंतजार कर रहे हैं। जरनैल सिंह जी अगर आप हमें सुन रहे हैं, आइए, कुर्सी खाली, इंतजार कर रही है, हमारे कैमरा पर्सन वहां पर आपका इंतजार कर रहे हैं, ओबी वैन सब कुछ सही समय पर पहुंच गए, शो सही समय पर शुरू हुआ है, लेकिन आपका जवाब यहां पर नहीं है और आपको आना पड़ेगा जवाब देने के लिए, नहीं तो एक बार फिर से वही बात होगी। आम आदमी पार्टी हमेशा बहस से बचती आई है, मेरे को वापस से वही बात कहनी पड़ेगी अगर आप नहीं आए यहाँ पर। इंतजार कर रहे हैं हम, आइए और इस बात का भी जवाब दीजिए। सुभाष जी आप कुछ कह रहे थे जी।
दिल्ली नगर निगम अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन को रोकना चाहती है, पारदर्शिता लाना चाहती है, ताकि दिल्ली के अंदर
पर कहां रुकती है अनऑथराइज कंस्ट्रक्शन? हमको तो ये डर है कि कहीं ऐसा ना हो कि दूसरा नेपाल बन जाए, क्योंकि दिल्ली भी जोन फोर में आ रही है, एक झटका आया तो आप जानते हैं क्या होने वाला है।
मुझे कुछ कहने देंगे, मुझे कुछ कहने देंगे नवजोत जी, मुझे कुछ कहने देंगे तो बात बनेगी ना जी।
जी। बोलिए सुभाष जी, बोलिए बोलिए।
मैं उसी बात पर, उसी बात पर आ रहा हूँ कि पॉलिटिकल हस्तक्षेप के कारण ये जो सोलह सौ इकहत्तर कॉलोनियां बन गई थी उनको अवैध करने की बात चल रही है। जैसा भूकंप अभी नेपाल में आया, भगवान नहीं करे अगर कहीं दिल्ली की ओर ये मुड़ जाता तो दिल्ली के अंदर कितनी बड़ी अव्यवस्था फैल जाती थी। इसलिए मैंने परसों भी कहा था कि दिल्ली के अंदर ये हस्तक्षेप पॉलिटिकल जो लोग हैं, ये अभी तक जो मुख्यमंत्री ने कहा और जगह जगह इतने पैसे खर्च कर दिल्ली की जनता का बहुत बड़ा पैसा लगाकर ये होर्डिंग लगाए कि आप रिश्वत मांगते हुए को मना मत करें, उसकी वीडियो बनाएं और मुझ तक पहुंचाएं। अगर उनके विधायक ही ऐसा नहीं करते और वो कानून को अपने हाथ में लेते हैं तो इससे बढ़ावा अराजकता को बढ़ेगा, इससे कानून व्यवस्था टूटेगी। कानून व्यवस्था तोड़ने का अधिकार किसी भी बड़े से बड़े व्यक्ति के पास नहीं है।
ठीक है
मैं पर्सनल किसी पर आक्षेप नहीं लगाता वहां, ये बड़ी अच्छी तरह से कहना चाहूंगा दिल्ली के इन अधिकारियों से कि वे यही बहुत छोटी अथॉरिटी है, वह अगर वहां गया अपनी ड्यूटी निभाने के लिए तो उसके साथ चार पुलिस वाले भी गए, तय कर कर गए।
जी, हाँ। जी,
अगर चौथी मंजिल वैध है या नहीं है ये तय करने का काम निगम का है और बी एल, बी बी एल का है, जो बिल्डिंग बाईलाज बनाए जाते हैं मैं दिल्ली सरकार के द्वारा, केंद्र द्वारा पास होने के बाद तय किए जाते हैं। लेकिन अभी कल के बयानों में कहा गया था कि ये कृष्णा पार्क है, ये अनऑथराइज रेगुलराइज कॉलोनी है, इसका मतलब वहां नक्शे पास हो सकते हैं।
हाँ। जी,
जब नक्शे पास हो सकते हैं तो लोगों को अभी माननीय मालिक ने कहा कि वह नीचे पार्किंग ऊपर चार मंजिल पास करने का अधिकार है, लेकिन है बट उसमें एफ तय है। सौ गज का प्लाट है तो आपको नब्बे परसेंट मिलेगा, दो सौ गज का प्लाट है तो पिचहत्तर परसेंट बनेगा।
वही बात मैंने उनसे कही सुभाष जी, यही बात मैंने उनसे कही कि उससे पहले आपको कम से कम क्लैरिटी लेनी होगी कि आपने ली या नहीं ली।
इसीलिए इसीलिए वो सत्य है झूठ है इसका फैसला।
सुभाष जी, वापस लौटूंगी, वापस लौटूंगी।
अगर ये सर।
सभी सवालों का जवाब जरनैल सिंह के पास है, लेकिन जरनैल सिंह अभी तक नहीं आए हैं। साढ़े पांच का वक्त हो गया, पच्चीस मिनट हो गए हमारे शो को शुरू हुए, लेकिन अभी तक जरनैल सिंह नहीं पहुंचे हैं। खाली कुर्सी आप देख सकते हैं, ये कुर्सी इंतजार कर रही है। जरनैल सिंह आइए और जवाब दीजिए। दोपहर में मेरी आपसे बात हुई थी, आप आने वाले थे इस शो में, लेकिन अभी तक आप नहीं पहुंचे हैं। टीम वहां पर मौजूद है, हम इंतजार कर रहे हैं आपके जवाब का। छोटे से ब्रेक के बाद लौटेंगे।
हम इस वक्त बारपक में हैं। गोरखा डिस्ट्रिक्ट का एक ऐसा इलाका है जो एपिसेंटर से बहुत ही नजदीक है।
जमीन आज भी रह रहकर हिल रही है, मगर जिंदगी का विश्वास लौट रहा है।
रेस्क्यू कैंप्स में जो लोग रह रहे हैं उनको उपचार की जरूरत है।
सड़क पर कांतिपुर टेलीविजन नेटवर्क ने अपना टेंट लगाया है।
इस इलाके में खत्म हो चुके इंसानी जिस्म की गंध साफ महसूस की जा सकती है।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है और आज हम बात कर रहे हैं तिलक नगर से आम आदमी पार्टी के विधायक जरनैल सिंह की, जिन्होंने एक अनऑथराइज्ड कंस्ट्रक्शन को रोकने के लिए पहुंचे एमसीडी के जेई को थप्पड़ मार दिया। और यहां पर सवाल ये उठ रहे हैं, क्या ये सरकार इस तरीके से चलेगी? क्या सरकार में तमाम जो मंत्री हैं उनका हाल वही हो गया है? सैया भाई कोतवाल तो डर का आएगा। ये खाली कुर्सी जरनैल सिंह का इंतजार कर रही है। मैंने अभी कुछ क्षण पहले उनको फोन लगाया, बेल जा रही है लेकिन वो फोन उठा नहीं रहे हैं। दोपहर में मेरी उनसे बात हुई, हमारा गेस्ट कोऑर्डिनेशन टीम लगातार उनसे संपर्क में है, हमारी कैमरा टीम, हमारे कैमरा पर्सन सभी लोग वहां पर मौजूद है, लेकिन ये खाली कुर्सी पड़ी है। जरनैल सिंह अ-, अभी तक यहां पर नहीं पहुंचे हैं जवाब देने के लिए। तमाम सवालों का जवाब उनके पास है लेकिन वो सामने नहीं आ रहे हैं, चर्चा से बच रहे हैं। वो सामने आए, मैं एक बार फिर से गुजारिश करना चाहूंगी, टेलीफोन आपके पास लगातार जा रहा है, कैमरा पर्सन वहां पर खड़ा है, लेकिन आप आइए, कुर्सी पर बैठिए, कम से कम जवाब तो दीजिए, चर्चा में शामिल तो होइए। खास मेहमान सभी हमारे साथ मौजूद है। सज्जन सिंह जी, मैं आपके पास आना चाहूंगी। आ, आप ये बताएं कि जिस वक्त वो जेई वहां पर आए थे, उन्होंने आपसे पहले आठ लाख की मांग की, फिर उसके बाद नेगोशिएशन शुरू हो गई, आपने उनका वीडियो क्यों नहीं बनाया?
हाँ जी, हाँ जी,
आपने वीडियो क्यों नहीं बनाया? यही तो मुख्यमंत्री कहते हैं ना कि आप वीडियो बना लीजिए।
वीडियो बनाने नहीं आते आप इतने इतने हेलो मैडम जी, इतने हम पढ़े लिखे नहीं है जो वीडियो बना सकते थे उस टाइम पे।
अच्छा, उस वक्त आपके घर पे कौन-कौन मौजूद था? क्या किसी को नहीं आता?
अ- अगर अ- अगर अगर जरनैल सिंह जी नहीं आते ना, मेरा मकान ना बचता।
हाँ।
वहां बंदों को ही धक्के मार मार के बाहर निकाल दिया उन्होंने, जो काम कर रहे थे।
नहीं तो अभी क्या हुआ? अभी भी तो आप कंस्ट्रक्शन नहीं कर पाएंगे ऊपर।
क्या क्या Jarnail Singh जब आए, क्या उन्होंने वो कंस्ट्रक्शन करवा दी, लेंटर डलवा दिया?
हाँ जी। नहीं, लेंटर तो लेंटर तो बंद पड़ा, लेंटर कहाँ डाल रहे थे हम?
तो फिर आप कैसे कह रहे हैं क्या मकान नहीं बचता?
लेंटर तो डाल ही नहीं रहे।
आप कह रहे हैं कि आपका मकान नहीं बचता, क्यों?
हाँ जी।
क्या इलीगल है वो?
नहीं, वो तोड़ जाते, तोड़ जाते, मेरा मतलब तोड़ देता वो।
नहीं, तोड़ने की, देखिए एमसीडी भी तभी कार्रवाई करेगी अगर वो इलीगल होगा।
बनते नहीं वाले छोटो बिले वो तोड़ देता।
अगर लीगल होगा तो कोई भी आपके मकान को हाथ नहीं लगा सकता है।
मैडम जी, कौन सा मकान जो रीगल नहीं जाका, कौन से रीगल जाका, कहाँ नक्शे बनते मेरे को आप बताओ पहले इधर इस एरिया में।
आपके पास सब लीगल है ना? सब चीजें आप लीगली कर रहे थे ना?
हाँ जी।
आप सब चीजें लीगली कर रहे थे ना? कानूनी तौर पर आप सही कर रहे थे ना?
रीगल सारी सारी कॉलोनियां बनियां ने रीगल की, मैंने अकेले बनाई हैं।
नहीं नहीं, आप ये बताइए जो आपका घर है,
जे मैंने 25 साल से पहले मकान बनाया, जहाँ पुलिस वाला नहीं आया, ना कोई, ना MCD वाला आया।
राजीव जी आप सुन रहे हैं यहाँ पर एक चीज जो निकल कर सामने आ रही है कि दिल्ली की जनता को अब पता है कि हम इलीगली भी कंस्ट्रक्ट कर लेंगे, थोड़े से पैसे एमसीडी में दो, विधायक को पता है कि यहाँ से हमें वोट मिलने हैं तो वो वोट बैंक भी उनका पक्का हो जाता है, इलीगल कंस्ट्रक्शन लगातार चलती जा रही है।
मैं मैं जरा एक, एक मिनट मैं क्लियर कर दूँ जरा।
ये दिल्ली के लोगों की सोच बनती जा रही है।
देखिए, ऐसा है कि इसमें जब कांग्रेस पार्टी की सरकार थी केंद्र में, तो अजय माकन जी के नेतृत्व में जब वो शहरी विकास मंत्री थे, उन्होंने मास्टर प्लान में चेंज किया था पूरी दिल्ली के, और शमनीकरण से लेकर के, शमनीकरण कंपाउंडिंग को कहेंगे उसको, उससे लेकर के उन्होंने निश्चित रूप से एफएआर से लेकर के हर चीज़ में बदलाव करने का काम किया था, जिससे लोगों को और बेहतर एफएआर मिलने का काम हो। यहाँ मेरा कहना एक बहुत ही वाइडर रिस्पेक्ट पे कहना है। देखिए, देखिए
मैं एक सवाल आपसे जानना चाहूँगी राजीव जी, मैं, मैं आपको इसलिए रोक रही हूँ, दिल्ली में इतनी अनऑथराइज्ड कॉलोनीज बनी, उसके बाद उनको आप जब चुनाव आते हैं आप ही लोगों ने उ-, उनको रेगुलराइज किया, तब ये बताएँ, ये आम आदमी पार्टी तो ठीक है आज हम उनको दोष अगर दे भी रहे हैं तो एक साल हुआ उनको आए हुए, लेकिन आप लोग तो पंद्रह साल से थे, आपने पंद्रह साल तक हर कॉलोनी जो बनती गई उसको आप रेगुलराइज करते गए। दिल्ली का नक्शा जो बिगड़ा है, माफ कीजिएगा, वो आप ही की बदौलत बिगड़ा है।
देखिए, आप जो कह रहे हैं ना दिल्ली का नक्शा बिगड़ा है, मैं इसको दूसरे तरह से कहूँगा कि दिल्ली में लोगों की बसाकत हुई, वो निश्चित रूप से कांग्रेस पार्टी का उसमें योगदान है, और लोगों को बसने के लिए स्वतंत्र हैं, लोग बस सकते हैं। ठीक है, मानते हैं कि इलीगल कॉलोनी, मैं मान, देखिए मेरी बात सुनिए ना, इलीगल कॉलोनी बसी, उनको रेगुलराइज किया गया, सरकार का काम है, सरकार के काम में देखिए आप रोज रोज देखिए,
पर जो, जो तरीका है कंस्ट्रक्शन का वो गलत है। पर राजीव जी ये बताइए, आप उसको रेगुलराइज कर रहे हैं, आप यमुना बेल्ट को रेगुलराइज कर रहे हैं, ललिता पार्क जैसे इलाकों को आप रेगुलराइज कर रहे हैं, आपको पता है जोन फोर में आता है, एक झटका है भूकंप का तो क्या हाल होगा, नेपाल से भी बदतर हाल होगा दिल्ली का।
नहीं बिल्कुल देखिए, देखिए मैं, मैं उसी पे कह रहा हूं, बिल, बिल्कुल मैं मानता हूं इस बात को, निश्चित रूप से उसके नियम कायदे हैं, लेकिन नियम कायदे को जारी करने का काम एमसीडी का है।
पर फिर वो नियम बदल दिए जाते हैं ना।
एमसीडी सुनिए, एमसीडी का काम है, एमसीडी में भारतीय जनता पार्टी पिछले दस साल से काबिज है, उन लोगों को नियम कायदे के लेकर के निश्चित रूप से कड़े प्रावधान वो करें, उनका स्वागत है।
अभी आप अजय माकन जी की बात कर रहे थे, अब आप एमसीडी पर आ गए हैं।
मैं बिल्कुल बात कर रहा था, बिल्कुल बिल्कुल। देखिए ऐसा ना, दिल्ली की यही दिक्कत है कि दिल्ली केंद्र सरकार, राज्य सरकार और MCD तीन संस्थाएँ दिल्ली को चलाने का काम करती हैं। अगर सरकार समझदार है, सरकार अराजक नहीं है, तो एक बेहतर कोऑर्डिनेशन लेकर के दिल्ली में चलती है।
पर ये बताइए, आपकी तो सेंटर में भी आपकी सरकार थी, या दिल्ली स्टेट में भी आपकी सरकार थी, तो आप ऐसा कानून बनाते कि अच्छी दिल्ली सजती ना, बढ़िया दिखती, कि कोई
बिल्कुल हमने सरकार चलाई, बेहतर सरकार चलाई और हमने कॉलोनीज को रेगुलराइज करने के, देखिए एक बेहतर दिल्ली सजी, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। और जो देखिए नवजोत जी, जो जो आज दिल्ली की बहुत सारी पॉश कॉलोनीज हैं वो भी कभी रेगुलर नहीं हुआ करती थी, रेगुलाइज नहीं हुआ करती थी, वो भी इलीगल हुआ करती थी, लेकिन उनको भी रेगुलाइज किया गया, वो भी रेगुलाइज किया गया।
सड़कें सजी, लेकिन जहाँ पर इलीगल कंस्ट्रक्शन हुई है वो भी लीगलाइज हो गई। वो प्लान्ड है, वो प्लान्ड थी, लेकिन जो अनप्लान्ड चीजें, जो अनप्लान्ड चीजें, अनप्लान्ड चीजें किस तरीके से आप रेगुलराइज कर सकते हैं?
देखिए सुनिए सुनिए सुनिए, हिंदुस्तान एक बड़ा मुल्क है जिसमें बहुत बड़ी जनसंख्या है, उसमें निश्चित रूप से आपको मानवीय संवेदनाएँ सरकार चलाते हुए रखनी पड़ेंगी, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। सरकार चलाइए, MCD चलाइए। मेरा कहना है दूसरा है, मेरा कहना दूसरा ये है यहाँ पर कि जिस तरह से दिल्ली सरकार एक्ट कर रही है, जिस तरह से MCD एक्ट कर रही है, MCD में बीजेपी है और दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार है, दोनों में बेहतर तालमेल का अभाव है, नंबर एक।
ठीक है,
दूसरी बात मैं कह रहा हूं कि एक शमनीकरण का प्रावधान होता है, कंपाउंडिंग का प्रावधान होता है कानून में, क्यों नहीं दिल्ली क्या पूरे देश में कंपाउंडिंग को लेकर के हम लोग बाग नियम, नियमों को सरलीकरण करने का काम करें, जिससे कि एक बार ये सारी चीज निपट जाए पूरे देश में।
सुभाष आर्य जी कुछ कहना चाह रहे हैं। सुभाष जी,
ऐसा है कि मेरे मित्र राजीव जी को शायद ये मालूम नहीं है कि दिल्ली MCD के तीनों कॉरपोरेशन अपने आप में कोई कानून नया बना नहीं सकते, कानून के अंदर हम संशोधन नहीं कर सकते, हम चेंज नहीं कर सकते।
कानून को लागू तो कर सकते हैं कम से कम आप लोग बाग।
ए, सो पूरी बात सुन लीजिए, आप बोले बोला नहीं, मैं मैं आपकी बातों से मुतफिक हूँ, आपकी बातों से सहमत हूँ कि आदमी पॉलिटिकल पार्टीज ऐसे कामों को किया करती है।
मैं सुन रहा हूं, कानून को लागू तो कर सकते हैं आप।
मैं आपके साथ सहमत हूँ, आपका दर्द भी समझता हूँ, आपकी भावना भी समझता हूँ, लेकिन जो जो बात माननीय उस समय यूडी मिनिस्टर रेड्डी जी थे, स्टेट मिनिस्टर माकन जी थे, वो उस समय यूडी मिनिस्टर नहीं थे। आप अपनी गलती संभाल लें, पहले आपको यूडी मिनिस्टर रेड्डी जी थे और स्टेट मिनिस्टर थे अजय माकन जी। मैं उनसे तेरह बार मिला एप्लीकेशन लेकर, मेरी बात सुन ले, मेरी बात सुन लीजिए, पूरी पूरी बात सुन लीजिए।
हाँ, मैंने मैंने मिनिस्टर बताया उनको, इसमें बहस में मत जाइए कौन यूजी था कौन क्या था।
तेरह बार उनसे मिला, सारी बात तय की गई कि लेकिन आज तक भी, आज भी जो कंपाउंडिंग है, कंपाउंडिंग में आप पिचहत्तर परसेंट से अधिक पास नहीं करा सकते, पिचहत्तर की सौ परसेंट आप पास कंपाउंडिंग में नहीं कर सकते। जितनी बनाई बिल्डिंग दिखाई दे रही है ये सौ नहीं एक सौ दस परसेंट बिल्डिंग बन रही है।
मेरा एक सवाल है आपसे, मैं सवाल पूछना चाहूंगा आपसे।
इसे जब तक कंपाउंडिंग की बात के अंदर एक रूल्स हैं, उन रूल्स के अंतर्गत कंपाउंडिंग पास की जाती है, लेकिन कंपाउंडिंग के अंदर में हम पास करना चाहते हैं, हम आपके साथ हैं, आपकी जो बात भावना है उससे मैं सहमत हूं कि कोई भी सरकार आएगी वो कॉलोनियां पास करती है, मैं उसमें इनकार नहीं, बट लेकिन जो आज की भावनाएं हैं, नेपाल देखने के बाद मन में चाहे बीजेपी सरकार रही हो चाहे कांग्रेस सरकार रही हो, लेकिन अगर दिल्ली की जीडीए ने अपने मकान पूरे बनाए होते, दिल्ली की जरूरत के अनुसार प्लॉट काटे गए होते, तो ये अनुसार
मैं एक सवाल पूछना चाहूंगा आपसे, एक सवाल मैं पूछना चाहूंगा,
सुभाष जी एक सवाल है
कंस्ट्रक्शन
एक सवाल सुभाष जी
चार
नहीं होती।
या कोई भी
साथ मेरा
मेरा आपसे है,
सरकार होती।
सवाल बाद में, राजीव जी का सवाल है एक आपसे।
इसलिए आदमी को जरूरत के हिसाब से दिल्ली के अंदर मकान नहीं
सुभाष जी,
अगर अगर कांग्रेस पार्टी,
बन पाए, ना बनाए गए, ना योजनाएं बनाई गई, लेकिन जिस कारण
अगर कांग्रेस
सुभाष जी,
ये कॉलोनियां बसी चली गई।
पार्टी शीला दीक्षित जी के नेतृत्व में, अजय माकन जी के नेतृत्व में नियमों में बदलाव कर सकती है, नियमों को सरलीकरण कर सकती है, तो मेरा आपसे सीधा सीधा सवाल शमनीकरण पे, कंपाउंडिंग पे है। आज डिजिटल इंडिया की बात प्रधानमंत्री कर रहे हैं, क्या हम लोग बाग सैटेलाइट विधि से ये पूरा देख नहीं सकते कि दिल्ली में कहां कहां इलीगल मकान बने हुए हैं? मैं कह रहा हूं कि 90% भी अगर इलीगल बने हुए हैं तो उनका कंपाउंडिंग करके सरकार उनको रेगुलराइज क्यों नहीं करती है? नंबर एक, क्या आप उनको, उनको देखो गिरा तो आप सकते नहीं, तो आप ऐसा प्रस्ताव क्यों नहीं पारित करते अपने नगर निगम में, और प्रस्ताव पारित करके क्यों नहीं आप दिल्ली सरकार को लिखते और साथ साथ केंद्र सरकार को लिखते हैं?
लेकिन जब यही डिमांड, यही डिमांड हमने माननीय यूडी मिनिस्टर अजय माकन से की थी कि जो प्लाट कट के छोटे हो गए हैं उनको रेगुलाइज कर दीजिए। जितनी भी एक बार, एक बार एक मुश्त में आप ये पेनल्टी लगाकर मकान रेगुलाइज कर दीजिए।
मेरे सवाल का सवाल सुनिए और उसका जवाब दीजिए।
तब कांग्रेस की दोनों सरकारें थी, दिल्ली के अंदर भी केंद्र के अंदर भी, तब ये पास नहीं कर सके। तो 15 साल दिल्ली में सरकार थी आपकी, आपने क्यों नहीं पास किया?
हमने तो बहुत सारे नियमों में सरलीकरण किया, मैं तो बताया ना, सारा काम एक ही पार्टी नहीं कर सकती।
आज हम पर क्यों कहते हैं तब आपने क्यों नहीं पास किया?
प्रजातंत्र में रोज सुधार की जरूरत होती है, प्रजातंत्र में रोज काम करने की जरूरत होती है, प्रजातंत्र में रोज लोगों को बेहतर जीवन देने की जरूरत होती है।
इसलिए कुछ नियम है केंद्र के, के भी और बीबीएल के भी, बिल्डिंग बाईलाज के अंदर राजीव जी, राजीव जी आरोप प्रत्यारोप से कुछ मिलने वाला नहीं होता, लेकिन सत्य ये है कि आपकी सरकार ने तब नहीं कर पाई थी, आज उसी को बिगड़ैल जो आज के आदमी है वो करना नहीं चाहते।
तो मेरे मित्र ये बताएं कि MCD में क्या बेहतर चीज कर रहे हैं वो दिल्ली के लोगों के लिए, और आम आदमी पार्टी के लोग बताएं कि वो दिल्ली सरकार में क्या बेहतर कर रहे हैं।
ठीक है, आम आदमी पार्टी की तरफ से जरनैल सिंह का इंतजार है।
इसीलिए हमारा मानना है कि दिल्ली की जनता को अगर सुविधाएं देनी है
सुभाष जी, सुभाष जी, सुभाष जी आप रहिए। आम आदमी पार्टी की तरफ से, क्योंकि ये मुद्दा इसी पर है, तिलक नगर के जो विधायक हैं, मैं, मैं जवाब लेती हूँ, रुकिए।
मेरे प्रश्न का जवाब नहीं दिया इन्होंने।
जरनैल सिंह का इंतजार है, अभी तक जरनैल सिंह कुर्सी पर नहीं बैठे हैं, फोन हम लगातार लगा रहे हैं, फोन की बेल जा रही है लेकिन वो फोन उठा नहीं रहे हैं।
तो मकान को स्टेबिलिटी के अंदर पास नहीं देना चाहिए।
जरनैल सिंह जी आइए और इस बात का जवाब दीजिए।
हमारी भी आपकी बात है, सहमत है, लेकिन सरकारें तीनों ने जो पहले आपकी थी है।
मैं, राकेश जी एक सवाल जानना चाहूंगी, ये जो सियासत होती है, चाहे वो बीजेपी हो, कांग्रेस हो या फिर आम आदमी पार्टी, इसमें फंसता आम इंसान है। आप ये बताइए, दिल्ली की जो हालत है इसके लिए क्या तमाम सियासी पार्टियां जिम्मेदार नहीं है?
निश्चित रूप से सियासी पार्टियां और राजनीति ही जिम्मेदार है, सियासत ही जिम्मेदार है। लेकिन उससे पहले मैं एक बात कहना चाहता हूं कि ये जो आप तस्वीर दिखा रहे हैं, जरनैल सिंह जी दूसरे हैं, वो मुझे गलती रही कि जरनैल सिंह शायद जो पत्रकार थे और जिन्होंने एक बार जो है कांग्रेस की एआईसीसी में जूता भी फेंक के मारा था, वो थे।
जी। हम्म, हम्म। जी नहीं, ये तिलक नगर से विधायक।
तो I am sorry for that, मुझे थोड़ी गलतफहमी हो गई। अब लेकिन जो मूल प्रश्न है वो ये है कि मैं जरा दोनों भाजपा और कांग्रेस, जब दिल्ली में चुनाव हो रहे थे उससे पहले भारत की संसद ने एक कानून पास किया था और वो कानून था कि जितने भी अवैध निर्माण हैं उन सब की जांच परख करने के बाद सबको वैध किया जाएगा, क्योंकि रहने का अधिकार सब हर एक प्रत्येक व्यक्ति का है।
हम्म, हम्म। 895 कॉलोनीज थी शायद।
ये, ये संसद
जी।
हम्म,
का प्रस्ताव, संसद का कानून बन चुका है, नंबर एक। नंबर दो, जो दिल्ली के जो हौच पौच यानी बेतरतीब विकास का प्रश्न है, जिसकी वजह से आज ये सारी समस्याएं खड़ी हो रही हैं।
हम्म, हम्म।
अभी जो मकान मालिक हैं उनको ये पता नहीं है, वो बार बार कह रहे हैं कि कोई मैंने ही थोड़ी किया इलीगल काम, सब सबने बनाया हुआ, उसने उसने उस उस वो बताने कि उसकी पाँच मंजिल बनी हुई है, उसकी चार मंजिल बनी हुई तो मैंने कर लिया तो मेरे ऊपर क्यों आ गए?
लोग कहते हैं ना कि वो कर दिया तो हमने कर दिया तो बुरा क्या हुआ। हम्म हम्म
प्रश्न ये है कि ये जो आम आदमी पार्टी ने जो ये सिलसिला चलाया ना दिल्ली के अंदर कि आप व्यवस्था में अव्यवस्था पैदा करो, कानून में कानून को तोड़ो और फिर उसके बाद सवाल पूछो, ये जो राजनीति दिल्ली में शुरू हुई है, ये राजनीति हमें इस मुकाम तक ले जा रही है कि एक चुना हुआ विधायक स्वयं आकर के कानून को अपने हाथ में लेता है और एक सरकारी अधिकारी के साथ मारपीट करता है।
हम्म
बेशक सरकारी अधिकारी रिश्वतखोर हो सकता है, उस वो रिश्वत मांग सकता है, इसके बावजूद उसे कानून के हवाले किया जाना चाहिए, ना कि उस पर हाथ उठाया जाना चाहिए।
हम्म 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 जी।
कानून का शासन कायम रहे, यही हमारे लोकतंत्र की मूल भावना है। यहाँ पर किसी व्यक्ति का शासन नहीं चलता इस देश में, किसी पार्टी का नहीं चलता, यहाँ संविधान का शासन चलता है।
आप पैरेलल सिस्टम खड़ा नहीं कर सकते। बिल्कुल।
पुलिस
रा, राकेश जी वापस लौटूँगी, ब्रेक का वक्त हो गया है, पैरेलल सिस्टम खड़ा नहीं कर सकते, ब्रेक का वक्त हो गया है और पांच पैंतालीस हो गए हैं मेरी घड़ी में। अभी तक 45 मिनट हो चुके हैं शो शुरू हुए, लेकिन अभी तक जरनैल सिंह जी ना फोन उठा रहे ना ही कुर्सी पर बैठे हैं। तो आपके बिगड़ैल विधायक और इंतजार हो रहा है जरनैल सिंह का, अभी तक नहीं पहुँचे और अब हमें लग भी नहीं रहा है। राकेश कपूर जी शुरू से मुझे ये कहते आ रहे हैं कि नहीं आएँगे, वो आप इंतजार करते रहेंगे, आप यही शब्द कहते रहेंगे, ये अल्फाज कहते रहेंगे। राकेश जी मुझे लग रहा है आप ही की बात सही होगी।
हाँ,
इंतजार हम कर रहे थे कि कम से कम आते, अपनी बात यहाँ पर रखते, और क्योंकि सुबह उन्होंने कहा था कि वो आएँगे और वो यहाँ पर अपनी बात रखेंगे। फिलहाल मुख्यमंत्री ने भी अभी तक कुछ नहीं कहा है। हाँ, जवाब तलब जरूर किया है जरनैल सिंह से।
अब अब इस पे अब इस पे नवजोत ए, एक मिनट एक मिनट न,
इस पर एक चीज मैं कहना चाहूंगा कि हम इंतजार करेंगे कयामत तक, खुदा करे कि Arvind Kejriwal जी को सद्बुद्धि हो जाए और वो कुछ स्टेटमेंट दे जाए।
नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं है। मैं मैं <laughs> हालांकि मैं एक गंभीर शेर कहना चाह रहा था कि तुम उनके वादे का उनसे क्यों जिक्र करो गालिब, ये क्या कि तुम कहो और वो कहें कि याद नहीं।
राकेश जी।
<laughs> तो माने ये है कि चूंकि ये ऐसा एक गलत काम कर दिया है, माने आपने स्वयं ही जब आप ये बात कहते हैं, लोगों को ये बात समझाते हैं और विज्ञापन करके समझाते हैं कि जो रिश्वत दे उसको मना मत करो।
हम्म
अरे भाई, आप वहां क्या करने गए थे? आप वहां क्या करने गए थे? विधायक के तौर पर आपकी ये जिम्मेदारी बनती थी कि आपकी पार्टी का जो संदेश है आप उसे लागू करें।
हम्म
अब बजाय आप उसे लागू करने के, आप एक स्वयं जो एक जो एक माफिया टाइप के लोग होते हैं, आप उन जैसा व्यवहार करने लगे, तो ये क्या, ये तो जनप्रतिनिधियों का अपमान है।
ठीक है, पैरेलल सिस्टम खड़ा करने की जो बात होती है। मेरा एक आखिरी सवाल है सुभाष जी आपसे, अब क्योंकि आप MCD से जुड़े हुए हैं, एक सवाल बस, क्योंकि यहाँ पर सज्जन सिंह जी ने सीधे आरोप लगाया है कि MCD के जेई आया था और उन्होंने मेरे से पैसे मांगे, अब ये बताएँ क्या उस जेई के खिलाफ कार्रवाई होगी या नहीं होगी?
ये शिकायत कंप्लेंट लिख कर दे, इसकी इंक्वायरी कराकर दोषी व्यक्ति पर अविलंब केस किया जाएगा, उसकी सजा उसको दी जाएगी। अगर ये साबित होता है रिश्वत मांगी गई और उसने अगर जैसे अगर नोटिस दिया नहीं गया और नोटिस सर्व किया गया, ड्यूटी पूरी कर रहा था तो लोगों ने मारपीट की, उसकी भी भरपाई, उसकी भी ताड़ना, उसके पर भी कानून अपना पूरा काम करेगा, चाहे वो कितना भी बड़ा अधिकारी हो, जितना भी बड़ा व्यक्ति हो देश का, दिल्ली का, लेकिन कानून को अपने हाथ में लेने का अधिकार किसी व्यक्ति के पास नहीं है, चाहे नेता हो, चाहे कर्मचारी हो, चाहे अधिकारी हो, चाहे जनता हो, किसी को भी कानून अपने हाथ में लेने का अधिकार नहीं है।
जी,
लेकिन ये सत्य है कि जितना बड़ा व्यक्ति होता है, मैं भी चालीस साल से इस लाइन में हूँ, मैं भी बीस पदों पर रहा हूँ, लगातार पांच बार जीत के मैं आया हूँ इस क्षेत्र में, लेकिन एक बार भी जहाँ डिमोलिशिंग होती है वहां जाने का अधिकार हमें नहीं होता, क्योंकि हम मानते हैं कि जिसने इलीगल किया है उसके बीच में अगर कोई क्राइमेंस है उसके और जेई के बीच में हम बीच में जाकर पार्टी क्यों बनेंगे? हम चाहते हैं कि कानून अपनी पालना करे। अगर किसी ने बीच में हस्तक्षेप किया है तो कानून के अनुसार उस पर, चाहे वो कितना भी बड़ा व्यक्ति हो, कोई भी इंजीनियर हो, कोई भी नेता हो, कोई भी अभिनेता हो, सब पर कार्रवाई होनी चाहिए।
उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। सज्जन सिंह जी, सज्जन सिंह जी, जेई के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है, लेकिन क्या आपने लिखित में कंप्लेंट दर्ज करवाई अभी तक?
इसलिए।
सज्जन सिंह जी, मेरा सवाल आपसे है, सुभाष आर्या जी कह रहे हैं कि जेई के खिलाफ कार्रवाई हो सकती है क्योंकि उन्होंने आपसे रिश्वत मांगी, क्या आपने लिखित में कंप्लेंट दर्ज करवाई है?
हाँ जी,
क्या आपने रिटर्न में लिखित में जेई के खिलाफ कोई कंप्लेंट दर्ज करवाई है?
हेलो,
क्योंकि उस जेई ने आपसे पैसे मांगे, रिश्वत मांगी, उसके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है।
हाँ तो कार्रवाई हो सकती है। रात को इन्होंने ਸਾਡੀ ਕੰਪਲੇਂਟ नहीं लिखी, ਅਸੀਂ 11 ਵਜੇ ਤੱਕ ਖੜੇ ਰਹੇ ਅਸੀਂ, ਯਾਰ ਰਾਤ को नहीं लिखी कंप्लेंट ਇਹਨਾਂ ਸਾਡੀ।
किसने कंप्लेंट नहीं लिखी? किसने कंप्लेंट नहीं लिखी?
ਐਸਐਚਓ ਨੇ, ਗੁਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਨੇ, ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ।
ठीक है, ठीक है जी, जी राकेश जी, वही बात जो हम ब्रेक में कर रहे थे कि एक नेक्सस है, एक जाता है रिश्वत मांगता है, चार पुलिस वाले कहते हैं हमारा काम नहीं है, कंप्लेंट लिखवाने पुलिस के पास जाते हैं, पुलिस आनाकानी करती है, कंप्लेंट नहीं लिखती।
अब सवाल यहाँ पे देखिए, बड़ा उलझा हुआ प्रश्न है। एक तो इसमें एक राजनीतिक दृष्टिकोण है सीधा कि आपका विधायक है और वहाँ MCD के कर्मचारी जो हैं वो MCD की जो हुक्मरान है वो भाजपा है।
संक्षेप में।
<coughs> अब दूसरे, जब कंप्लेंट आप लिखवाने जा रहे हैं, कंप्लेंट आप किस बात की लिखवाएंगे ये भी देखिए ना। अगर अवैध निर्माण है तो you are not liable to complaint.
हम्म। ठीक है,
नंबर एक। नंबर दो, अगर आपके सामने, पुलिस के सामने ये घटना हुई है और पुलिस इस बात से मुकरती है कि हमारे सामने ऐसी बात नहीं हुई और एसएचओ भी मुकरता है, तो ये पुलिस के खिलाफ भी एक आपराधिक मामला बनता है।
बनता है। जी राजीव जी, आखिरी रिएक्शन।
दोनों बातें।
देखिए, मैं आम आदमी पार्टी के बारे में एक बात कहना चाहूँगा कि आम आदमी पार्टी शाम को लोगों को टॉफ़ी देती है और अगले दिन सुबह को माफ़ी मांगती है। तो टॉफ़ी और माफ़ी की सरकार जो है ज़्यादा दिन नहीं चल पाती है, लोग बाग वो एक्सपोज होना शुरू हो गए हैं। दूसरी बात यह है कि देखिए, स्वराज की बात करना, भारत माता की जय करना, वो प्रत्येक भारतीय को बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन उसकी आड़ में आप अराजकता करें, उसकी आड़ में आप कानून को तोड़ने का काम करें, उसकी आड़ में आप संविधान का माखौल उड़ाएं, तो ये चिंता का विषय है।
जी चलिए।
पैरेलल सरकार नहीं चल सकती। हर एक विधायक ये सोचे कि उसको विधायक के पद की गरिमा रखनी है।
जी राजीव,
आम आदमी पार्टी के जो विधायक हैं वो वो ऐसा ना करें कि वो अपने गली के क्या नाम उसका किंग पिन हो जाए, तो ये चिंता का विषय है।
वक्त की कमी है।
पंद्रह दिन में इतनी बड़ी बड़ी घटनाएं, एक किसान की आत्महत्या का नज़ारा, एक किसान की आत्महत्या का एक ऑर्केस्ट्रेशन, या उस, अभी उसकी पूरी सच्चाई बाहर आनी है, उसके बाद इस उसके बाद प्रशांत भूषण और ये ये सारे के सारे आपसी मसले, ये ये बताता है इस
हम्म विवाद ऐसे बहुत सारे हैं, बहुत सारे विवाद। हम्म हम्म
रोज ही हाई वोल्टेज
बात।
चलिए, वक्त की कमी है, खाली कुर्सी इंतजार करती रही, आम आदमी पार्टी ने जवाब नहीं दिया।
ड्रामा है।
फिलहाल mudda में इतना ही।